की आने वाली mass action drama Baby John को Central Board of Film Certification CBFC ने यूए सर्टिफिकेट दिया है। इस बहुप्रतीक्षित फिल्म का पहला लुक दशहरा पर रिलीज किया गया था, जिसमें जैकी श्रॉफ दुष्ट बब्बर शेर की भूमिका में नजर आए थे, जिसने सभी की दिलचस्पी जगा दी थी। और अब पिंकविला की रिपोर्ट के अनुसार बेबी जॉन का टीजर सिंघम अगेन और भूल भुलैया तीन के साथ सिनेमाघरों में रिलीज होगा, जो एक नवंबर को बॉक्स ऑफिस पर एक साथ रिलीज हो रही हैं। दो मिनट लंबे टीजर में वरुण को फिल्म के विषय के अनुसार तीव्र एक्शन दृश्यों में दिखाया जाएगा, जिसे ए कालीस्वरन द्वारा निर्देशित और जियो स्टूडियोज, सिने एक स्टूडियोज और ए फॉर एप्पल प्रोडक्शंस के तहत एटली, मुराद खेतानी और ज्योति देशपांडे द्वारा निर्मित किया गया है। पहले खबर आई थी कि सलमान खान इस फिल्म में कैमियो रोल में नजर आएंगे और एटली इस विशेष सीक्वेंस का निर्देशन करेंगे। जैकी श्रॉफ का खलनायक का किरदार भी फिल्म को लेकर उत्सुकता को बढ़ाता है। लंबे भूरे बालों, पुरानी अंगूठियों और गले में जंजीरों के साथ वह भयंकर दिखते हैं। फिल्म से इस लुक को शेयर करते हुए Varun Dhawan ने लिखा था, उस अंधेरे से मिलने के लिए तैयार हो जाओ जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं था। 25 दिसंबर को क्रिसमस पर रिलीज होने वाली बेबी जॉन में कीर्ति सुरेश, वामिका गब्बी, जैकी श्रॉफ और राजपाल यादव मुख्य भूमिकाओं में हैं। बेबी जॉन की कहानी सत्य वर्मा उर्फ बेबी जॉन के जीवन पर आधारित है, जो एक पूर्व पुलिस अधिकारी है जो अपनी मौत का नाटक करके छिप जाता है और अपनी बेटी को सुरक्षित माहौल में बड़ा करता है। हालांकि जब बेबी जॉन का पुराना दुश्मन बब्बर शेर, जिसका किरदार जैकी श्रॉफ ने निभाया है, फिर से सामने आता है तो उसे अपनी बेटी की रक्षा करनी पड़ती है।